इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ondem -MD 4 Tablet एक एंटीमेटिक दवा है जिसका इस्तेमाल आमतौर पर पेट खराब होने जैसी कुछ चिकित्सीय स्थितियों के कारण जी मिचलाना और उल्टी को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग किसी सर्जरी, कैंसर ड्रग थेरेपी या रेडियोथेरेपी के कारण होने वाली मतली और उल्टी को रोकने के लिए भी किया जाता है। Ondem -MD 4 Tablet अकेले या अन्य दवाओं के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है और भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। आप इसके लिए क्या ले रहे हैं, इसके आधार पर आपका डॉक्टर उचित खुराक का सुझाव देगा। पहली खुराक आमतौर पर सर्जरी, कीमोथेरेपी या रेडियोथेरेपी की शुरुआत से पहले ली जाती है। इन उपचारों के बाद अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई कोई और खुराक लें, यानी कि आमतौर पर केवल कुछ दिनों के लिए। सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से प्रत्येक दिन एक ही समय पर लें। सावधान रहें कि ज़्यादा मात्रा में न लें। यह दवा कैंसर के उपचार से जुड़े अन्य दुष्प्रभावों से राहत नहीं देती है। साथ ही मोशन सिकनेस के कारण होने वाली उल्टी पर इसका बहुत कम प्रभाव पड़ता है। इस दवा को लेने के सबसे आम Side effects में सिरदर्द, दस्त या कब्ज और थकान महसूस होना शामिल है। जब आप दवा लेना बंद कर दें तो ये लक्षण गायब हो जाने चाहिए। हालांकि अगर ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपको हृदय या यकृत की समस्या है या आपके पेट या आंतों में रुकावट है। इसके अलावा अपने चिकित्सक को किसी भी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे होंगे, विशेष रूप से मिर्गी, हृदय की समस्याओं, कैंसर और अवसाद के इलाज के लिए दवाएं। ये इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकते हैं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।